इस वक्त हम गोदरी के महाकुंभ में पहुंचे हैं। महाकुंभ के परिसर में ये गोदरी गांव बसा है, जहां पर परम पूज्य धोंडीराम बाबा एवं चंद्रा बाबा का ये मंदिर है, जहां भारी संख्या में लबाना समुदाय के लोग यहां पर अपना मत्था टेकने के लिए आते हैं। इस मंदिर के बिल्कुल सामने ही गुरुद्वारा बना हुआ है। देश के कोने-कोने से लबाना, नायकड़ा और गोर बंजारा समाज के लोग गोदरी के इस महाकुंभ में शामिल हो रहे हैं। आज इस महाकुंभ का शानदार समापन समारोह होने वाला है, इसलिए देश के कोने-कोने से लोग अपने निजी वाहनों से इस पावन भूमि में यानी कि गोदरी के इस महाकुंभ में शामिल हो रहे हैं। आज का दिन बेहद खास है। गोदरी का ये महाकुंभ एक ऐतिहासिक ऐसा महाकुंभ है। इसके पहले कभी ऐसा महाकुंभ गोर बंजारा लबाना नायकड़ा समाज का नहीं हुआ था। इस महाकुंभ ने गोर बंजारा लबाना और नायकड़ा समाज को एक मंच पर लाया है। इस समाज की संस्कृति, इस समाज का लोक संगीत, इस समाज का लोक नृत्य दुनिया के सामने प्रस्तुत किया है। इस पूरे गांव में आध्यात्मिक वातावरण की अनुभूति हो रही है। चारों ओर खुशनुमा माहौल है। सुबह होने को वक्त है, लेकिन लोग काफ़ी पहले ही जाग उठे हैं। जहां-जहां पंडाल में स्नान गृह बनाए गए हैं, वहां पर काफ़ी भीड़ लगी हुई है। लोग स्नान करके तैयार हो रहे हैं। मंदिरों को सजाया जा रहा है, क्योंकि आज के इस ऐतिहासिक दिन में इस अखिल भारतीय हिंदू गोर बंजारा लबाना नायकड़ा समाज का जो महाकुंभ है, उसका शानदार समापन होने वाला है। यह रात का खूबसूरत ऐसा मंजर है, जहां पर आप सारे मंदिरों को, यज्ञशाला को और तमाम सारी चीज़ों को लोग देखने के लिए और इस आध्यात्मिक वातावरण की अनुभूति को अनुभव करने के लिए पूरे इस गोदरी महाकुंभ परिसर इलाके में भ्रमण कर रहे हैं। माहौल काफ़ी बेहतरीन है। इस सर्दी के माहौल में काफ़ी श्रद्धालु दूर-दूर से इस महाकुंभ में पहुंच रहे हैं।
नमस्कार, इस वक्त मैं गोदरी ग्राम में मौजूद हूँ। आपने इसके पहले जो तस्वीरें देखी वो लाइव तस्वीरें थी गोदरी के महाकुंभ की, लेकिन हम इस गांव में पहुंचे यानी कि गोदरी गांव में पहुंचे हैं और मेरे पीछे में आप मंदिर देख सकते हैं। ये मंदिर को किस तरह से सजाया जा रहा है। पूरे गांव में काफ़ी साफ सफाई दिख रही है और ये पूरे इस गांव का और महाकुंभ मेले के परिसर का काफ़ी बेहतरीन ऐसा माहौल है। सकारात्मक ऊर्जा की अनुभूति हो रही है और जो महिला श्रद्धालु है भारी संख्या में इस मंदिर की ओर अभी आने वाली है और कुछ ही पल में जब दिन निकलेगा तो दिन निकलने के बाद काफ़ी संख्या में श्रद्धालु दूर दूर से इस गोदरी के महाकुंभ में, उसके अलावा गोदरी के इस गांव में आएंगे। यहाँ पर मंदिर भी है और इस मंदिर में भी लोग अपना मत्था टेकने के लिए आएंगे। उसके आगे गुरुद्वारा भी है, वहाँ पर भी मत्था टेकने के लिए लोग आने वाले हैं। काफ़ी आध्यात्मिक वातावरण की अनुभूति इस पूरे माहौल में हो रही है और लोग चहलकदमी कर रहे हैं। सुबह के लगभग छः बज चुके हैं और लोग चहलकदमी कर रहे हैं और जैसे ही दिन निकलेगा यानी कि सूरज की किरणें धरती पर आ जाएगी, उस वक्त यहाँ का माहौल और भी बेहतरीन होने वाला है। तो हम हमारे साथ बने रहिए, हम एक से एक खूबसूरत नज़ारे और खूबसूरत मंजर आपके साथ साझा करते रहेंगे। फिर मिलेंगे कुछ नई फुटेज के साथ, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।